दिल्ली के अमन बिहार इलाके के एक सुनसान पार्क में पांच लोगों ने हैवानियत का ऐसा खेल खेला के पूरी राजधानी एक बार फिर शरमसार हो गई है पार्क में दो लड़कियों के साथ पांच लोगों ने गैंग रेप किया है पीडित लड़कियों में से एक नाबालिक बताई जा रही है दरदी बुद्वा शाम डो लड़कियां अपने दोस्तों के साथ इस पार्क में आई थी जिस वेसे एक लड़की नाबालिक बताई जा रही है तबी यहां पहले से मौझूद पांच लड़कों ने पहले तो इन लड़कियों के साथ छिर चाड़ की लेकिन जब उनके दोस्तों ने इसका विरोध किया तो इन लोगों ने उनकी पिटाई कर दी फिर वो हुआ जिसकी कलपना कर पाना बेहद मुस्किल है इन पांचों ने बारी बारी इन दोनों लड़कियों को अपनी हैवानियत का शिकार बनाया आरोप है कि गैंग रेप की वारदात को अंजाम देने के बाद इन लोगों ने पिडित लड़कियों के साथ मार पीट की और उन्हें इस बाबत किसी को ना बताने की धंकी भी दे ड जाली जिसके बाद पुलिस को सूचित किया गया पुलिस ने मामला दर्च कर पांच लोगों को हिरासत में कर लिया है जिसमें से तीन नाबालिक बताए जा रहे हैं राज़ानी में एक बार फिर हुई गैंग रेप की इस वारदात ने दिल्ली में महिलाओं की सुरक्षा पर एक बार फिर से सवाल खड़े कर दिये हैं बीरो रिपोर्ट देभूमी नियूज